खास प्रोग्राम सॉल्यूशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रितु सिंह और हमारे इस प्रोग्राम में हम आपके लिए लेकर आते हैं आपके तमाम प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए इसी कड़ी में हमारा आज का टॉपिक है लत एडिक्शन, जो कि युवाओं में हो चाहे बच्चों में हो फैलता ही जा रहा है। और इसी के लेकर आज हमारे साथ मौजूद है डॉ.भूषण सिंह, जो कि एमडी मनोचिकित्सक भी हैं और साथ ही डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट भी हैं। डॉक्टर, बहुत बहुत स्वागत है आपका AnaadiTV में। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं डॉक्टर से कि युवाओं में नशे की लत बढ़ती जा रही है, इसके बारे में डॉक्टर जानना चाहेंगे।
जी देखिए, पिछले कुछ सालों में जिस तरह से हम लोगों ने आधुनिकता का एक आवरण ओढ़ रखा है, जिसमें नशे का बहुत महत्वपूर्ण रोल दे दिया गया है।
हम्म।
आधुनिकता के नाम पे जो युवा हैं युवा हैं वो ज़्यादातर नशे के चपेट में पहुँच होते जा रहे हैं।
बिल्कुल।
दूसरी जो प्रमुख कारण है कि जिस तरह से हमारे लाइफ स्टाइल चेंज हो रही है, बदल रही है, जिसकी वजह से हमारा तनाव बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं युवा इसको एक दिमाग में मिथ, एक धारणा बना के रखे हुए हैं कि एडिक्शन से या कोई भी ऐसा पदार्थ जिससे हमें मनो उत्तेजना प्राप्त होती है, इनका उपयोग करने से हमारा जो स्ट्रेस लेवल है वो कम होगा।
हम्म।
तो इसके इस, इसकी जो मिथ है उसके वजह से युवाओं में नशे का जो चलन है ज़्यादा बढ़ते जा रहा है और वो उसका दुष्प्रभाव जो है मानसिक तौर से, शारीरिक तौर से और आर्थिक तौर से देखने को मिलता जा रहा है।
जी डॉक्टर, जानना चाहेंगे कि युवाओं में सबसे ज़्यादा कौन सा एडिक्शन देखा जाता है?
देखिए, वो युवाओं का जैसे हम कैटेगरी बनाते हैं, हर सम, हमारे समाज में तीन तरह के कैटेगरी के लोग होते हैं, एक लोअर वर्ग होते हैं, एक मिडिल होता है, एक हायर वर्ग के लोग होते हैं।
हम्म।
तो इसमें स्पेसिफाइक नहीं है कि ज़्यादातर किस चीज़ से लोग एडिक्ट ज़्यादा होते हैं।
हम्म।
तो वे आपका जिस तरह का आपकी सोशल वैल्यूज़ है या सोशल आपकी आमदनी इनकम है, उसके आधार पर इनको अलग अलग नशे पर लोग लिप्त होते हैं। अल्कोहल भी है जो सामान्य तौर से सबसे सस्ता ड्रग्स में आते हैं, गांजा जो है चरस सस्ता ड्रग्स में आता है, अल्कोहल है जो मिडिल वर्ग में ज़्यादातर इस्तेमाल की जाने वाली होती है।
हम्म।
उसके बाद सिंथेटिक ड्रग्स होते हैं जो हायर सोसाइटी में, जो रेप पार्टीज वगैरह में, बड़े बड़े हुक्का लाउंज में जो चल रहे हैं, तो महंगे नशे हैं। तो इनका अलग अलग आपके सोसाइटी के हिसाब से इनका अलग अलग उपयोगिता है।
बिल्कुल डॉक्टर, सबसे ज़्यादा डिजिटल एडिक्शन पे भी हम आज बात करने वाले हैं और ये सबसे ज़्यादा बच्चों में देखा जाता है, तो इसके बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे।
जी। जी। डिजिटल एडिक्शन, अगर हम इसको स्पेसिफिक नाम दे के बात कर रहे हैं, डिजिटल तो नहीं कह सकते हम इसको, लेकिन हम इसको इंटरनेट एडिक्शन के तौर से हम ज़्यादातर जानते हैं, जो अभी तक हमारे साइंस ने इसको आइडेंटिफाइड किया है, तो ये इंटरनेट एडिक्शन या मोबाइल एडिक्शन की तरफ से हम लोग कहते हैं।
हम्म। हम्म।
बेसिकली बेसिकली जो एडिक्शंस होते हैं दो तरीके के होते हैं। तो पहला तो जो होता है आपका बिहेवियरल एडिक्शन और दूसरा होता है सब्सटेंस एडिक्शन। बिहेवियरल में जिसमें हमारे बिहेवियर इन्वॉल्व होता है। जैसे जिसमें आप जैसे आपने कहा कि डिजिटल एडिक्शन है ना, या शॉपिंग एडिक्शन हो गया, या फिर और तरीके के जैसे गैम्बलिंग जुए खेलने का एडिक्शन हो गया, तो ये सीरियल वॉचिंग एडिक्शन हो गया, तो ये उनके एक प्रकार होते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो आप जो डिजिटल एडिक्शन की हम बात कर रहे हैं वो बेसिकली आपका एक बिहेवियर एडिक्शन का पार्ट है।
जी।
जिस तरह से हमारा डिजिटलाइज लाइफ को हम कर रहे हैं आज के समय में, हर चीज़ हम ऑनलाइन की तरफ जा रहे हैं, या हम स्टडी मटेरियल अभी इसके हम बात कर रहे हैं कोविड समय में हमने जो स्टडी का एक दायरा ही बदल गया है, स्कूल से हम निकल करके मोबाइल पे या डिजिटल में आ गए, ऑनलाइन के पढ़ाई पे हम आ गए।
हम्म। बिल्कुल। ऑनलाइन पढ़ाई पर उतर चुके हैं।
ये कहीं ना कहीं हमारे लिए एडिक्शन का कॉज क्रिएट करता है।
जी।
ये आज की बात नहीं है, बहुत समय से हम लोगों ने इस पर काम कर रहे हैं और देख भी रहे हैं कि इंटरनेट का एडिक्शन बहुत ही घातक परिणाम लेके आता है। और जब हमें एक लाइसेंस बन गया हो कि हम ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं और मोबाइल है, तो मोबाइल इसका एडिक्शन का प्रचलन तो बढ़ते जा रहा है।
बिल्कुल।
तो इसमें इंटरनेट एडिक्शन भी शामिल हो रहा है आपका, मोबाइल एडिक्शन भी शामिल हो रहा है आपका, सीरियल वाचिंग एडिक्शन भी हो रहा है। आजकल अभी ये नए, अब क्योंकि थिएटर्स बंद है तो नए नए अभी एपिसोडिक में जो चलते हैं आपके वेब सीरीज वगैरह, वेब सीरीज वगैरह चल रही है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे मानसिक तौर से डिपेंडेंसी क्रिएट करते हैं एंजॉयमेंट के लिए।
बिल्कुल, वेब सीरीज़, जी। जी बिल्कुल डॉक्टर, जानना चाहेंगे हम एडिशन एडिक्शन के बारे में लगातार बात कर रहे हैं, लत के बारे में बात कर रहे हैं, किस हद तक इससे हमें परेशानी होती है, चाहे हमारे सामाजिक जीवन में, हमारे पारिवारिक जीवन में हो।
देखिए, हमारा जो लत है वो हमारे आर्थिक और शारीरिक तो सबको नुकसान करता ही है, सामाजिक जो वैल्यूज़ होती है उसको भी हमारा जो एडिक्शन है वो तो नुकसान पहुंचाता ही है।
जी।
और इसके लिए तो उपयुक्त ये है कि हम इससे बचाव रखें, ज़्यादा बेहतर है।
जी डॉक्टर, एक क्राइम की बात करें अगर, तो क्राइम में एक मेन कारण माना जाता है जो कि नशे को भी बहुत ज़्यादा माना गया है कि नशे की वजह से भी कई लोग क्राइम में उतरते हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
जी। देखिए, जहाँ तक मेरा स्टडी रहा, मैंने भी भोपाल पुलिस के साथ में लगभग 2 से 3 साल तक काम किया है। ट्रैफिक पुलिस से भी मेरा आ, काम का संबंध रहा है। तो आ, जो भी एक्सीडेंट्स होते हैं या क्राइम होते हैं, तो कोई भी व्यक्ति सामान्य मनोचेतना की अवस्था में कोई भी क्राइम नहीं कर सकता। पेशेवर का जो क्रिमिनल्स होते हैं उनकी बात अगर हम छोड़ दें, है ना, तो कोई भी व्यक्ति अगर होशो हवास में है तो उसको जो पक्ष का है, विपक्ष का है, सब कुछ ध्यान में रखता है, उसके इफेक्ट क्या होते हैं, साइड इफेक्ट क्या होते हैं, उसको समझ में आता है।
हम्म।
लेकिन 90% से ऊपर क्राइम्स ऐसे होते हैं जो नशे की स्थिति में या नशे की वजह से होती है।
जी।
इसी के साथ में एक चीज़ और मैं जोड़ दूंगा, रोड एक्सीडेंट्स होते हैं, जो ट्रैफिक जो आपका रोड एक्सीडेंट होता है, रोड एक्सीडेंट में भी कहीं ना कहीं 90% से ऊपर नशे का इन्वॉल्वमेंट होता है।
जी।
जो ट्रू एक्सीडेंट होते हैं, जिसको हम कहते हैं सत्य दुर्घटना जो घटी है ओरिजिनल टाइप से, जो हमारे आ, हम जो प्रॉपर तरीके से हम ड्राइव नहीं कर पाए, उसके वजह से जो एक्सीडेंट होती है वो मात्र 10% होती है, जिसको हम दुर्घटना कहते हैं।
हम्म।
बाकी कहीं ना कहीं या तो व्यक्ति नशे में था या नशे की वजह से, या कहीं ना कहीं नशा तो इन्वॉल्व इसमें होता ही है रोड एक्सीडेंट में।
बिल्कुल।
तो एक्सीडेंट और क्राइम, क्राइम में दोनों में नशे का तो भरपूर योगदान है।
हम्म। जी डॉक्टर, आप डॉक्टर हैं, कई तरह के पेशेंट आपके पास आते होंगे, तो अगर नशे की बात करें तो सबसे ज़्यादा नशे की लत किस एज ग्रुप में देखी जा रही है?
देखिए, सबसे शुरुआत तो आ, हम दसवीं से लेकर बारहवीं कक्षा में जब होते हैं, यानी कि चौदह साल के बाद से होते हैं, उस समय से हमारी जिज्ञासा की जो एज होती है बहुत ज़्यादा पीक पे होती है। चौदह साल से लेके जो बच्चे होते हैं उनमें जानने की इच्छा होती है बहुत ज़्यादा होती है और इन्हीं वजह से कहीं ना कहीं हम इसमें नशे के लिप्त में आना शुरू हो जाते हैं या हम आ, कुछ मिथ्स को लेकर के, जैसे कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी आवाज़ पतली होती है, हार्मोनल उसमें चेंजिंग होता है उसमें, तो उसमें वजह से कुछ बच्चे 18 से 20 साल में हॉस्टल जाते हैं, वहाँ पे पीयर प्रेशर के दबाव कारण, और फिर जब आगे जब बढ़ते हैं तो हम ऑफिस में काम करते हैं या अपना वर्क क्षेत्र में हम काम करते हैं, वहाँ पर जो कलीग्स के साथ में हमारा तालमेल नहीं बैठ पाता, उसके दबाव में कारण हम लोग शुरुआत करते हैं।
हम्म।
तो ओवरऑल जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं वो 20 साल के बाद से आना शुरू हो जाते हैं और 35 साल के बीच का जो रेशियो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। 20 से लेकर 35 साल के रेशियो का पेशेंट हमारे पास बहुत ज़्यादा होते हैं।
हम्म।
तो ये जो 20 साल का पेशेंट्स अगर आ रहा है तो हम ये मानते हैं कि आज नशा किया होगा, पिछले महीने नशा कर रहा होगा तो हमारे पास तो नहीं आया होगा। तकरीबन दो से तीन साल तक वो घर में नशा करके या अपने आप को परेशान किया होगा, परिवार को परेशान किया होगा, उसके बाद ही हम तक आया होगा।
हाँ।
तो हमारे ये अठारह साल के आसपास हम ये मानने लगते हैं कि ज़्यादातर शुरुआत आपका यहाँ से हो जाता है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म, संगति का भी बोलते हैं कि असर होता है, क्योंकि कॉलेज में क्या होता है, स्टूडेंट्स दूसरों के साथ रहते हैं, अगर वो भी नशा कर रहे हैं, सिगरेट पी रहा है, बहुत ज़्यादा युवाओं में सिगरेट का नशा देखा गया है।
जी। जी।
साथ ही अब तो ये और भी चीज़ें जो आपने बताई, सस्ते नशे, गांजे वगैरह, ये भी सब देखा गया है, तो इसके बारे में क्या कहना है?
हाँ जी जी। देखिए, संगति का जहाँ तक प्रभाव होता है, अब हमारे घर में पांच सदस्य हैं लेकिन हमारा एक बेटा मान लो नशा करता है तो चार लोगों की संगति तो अच्छी है ना, फिर क्यों कर रहा है?
हाँ।
मैक्सिमम समय वो कहाँ होता है? अपने घर परिवार के साथ होता है। एटलीस्ट रात के बारह घंटे तो घर पे ही होता है, सुबह दस बजे निकलता होगा वो।
बिल्कुल।
तो संगति के बजाय हम एजुकेशन पे ज़्यादा फोकस करें। संगति तो आप रोक ही नहीं सकते, आप कैसे फिल्टर करेंगे किसका बेटा कैसा है, और हमारा बेटा पी रहा है दूसरे के बेटे को पिलाना सिखा रहा है। तो संगति का जो उपयोग जो हम कहते हैं रेशियो वो कम होता है।
बिल्कुल। हम्म।
डेफिनेटली इसका है योगदान तो है नशे का बढ़ते प्रचलन में संगति का योगदान तो है, लेकिन वो ज़्यादातर इसको हम नहीं कह सकते। ज़्यादातर नशे का जो प्रचलन है आपका जेनेटिक डिसऑर्डर के कारण भी हो सकता है आपको। अगर आपके पेरेंट्स या माता पिता या नाना नानी या कोई भी व्यक्ति एडिक्ट रहे हो पहले, तो इस वजह से हम संगति में जाते हैं तो इसका जो पीरियड है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, ज़्यादा फ्रिक्वेंसी हम उस चीज़ों को सीख लेते हैं।
हम्म।
तो ज़्यादा संगति के बजाय एजुकेशन पे फोकस करें कि हम उसको साइको एजुकेट करें पेशेंट बच्चे को, बच्चों को बताएं कि साइड इफेक्ट इसके कैसे कैसे हो सकते हैं, कितने प्रकार के साइड इफेक्ट होते हैं, तो डेफिनेटली इस संगति को भी हम समान तरीके से उसको प्रिवेंट कर सकते हैं।
बिल्कुल। डॉक्टर, कई बीमारियों में देखा गया है कि स्ट्रेस भी एक बहुत बड़ी वजह होता है, तो क्या नशे की लत में भी स्ट्रेस का मतलब कह सकते हैं?
हाँ, डेफिनेटली डेफिनेटली इसमें पक्के तौर से स्ट्रेस का तो बहुत बड़ा योगदान होता है।
हम्म।
एक मिथ है युवाओं में कि जब हम स्ट्रेस में हैं या तनाव में हैं उस दौरान हम थोड़ा सा या दो पफ ले लें या सिगरेट ले लें तो हमें स्ट्रेस थोड़ा सा कम हो जाएगा। क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि नशे का मतलब होता है कोई भी साइको एक्टिव सब्सटेंस का उपयोग करना जिससे हमें मनो उत्तेजना बढ़ जाए। स्ट्रेस उस दौरान जब हम हैं उस समय हम कोई भी साइको एक्टिव सब्सटेंस लेते हैं तो जाहिर सी बात है स्ट्रेस में हमारे थोड़ा सा डिप्रेशन तो आता ही है। तो इसको हम रेगुलर इस्तेमाल करने लगते हैं जिसकी वजह से हम लत में चले जाते हैं। तो स्ट्रेस का की वजह से भी बहुत सारे लोग नशे के लत लिप्त में चले जाते हैं।
जी डॉक्टर, हम आगे भी बात करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं दर्शकों को एक चीज़ बताना चाहूँगी कि अगर आपके घर में, आपके परिवार में, आपके दोस्तों में, आपके करीबियों में कोई भी आपसे जुड़ा हुआ व्यक्ति नशे से, नशे की लत से जूझ रहा है या फिर किसी भी तरह के एडिक्शन से, तो आप उसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं डॉक्टर से। नंबर लगातार आपके टेलीविज़न स्क्रीन पर फ्लैश भी हो रहे हैं, आप कॉल करें और अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जानें। डॉक्टर, जानना चाहेंगे कि युवा में नशे की लत है, इससे बॉडी को क्या-क्या परेशानियाँ होती हैं?
देखिए, नशे से बॉडी का कोई भी हिस्सा अछूता नहीं रहता। जब हम नशे के प्रभाव में जाते हैं तो स्टेप बाय स्टेप पूरा सारे बॉडी के सारे ऑर्गन्स उसकी चपेट में तो आ जाते हैं।
हम्म।
स्मोक करते हैं तो स्मोक का सीधा असर आपके फेफड़े पे होता है। अल्कोहल कंज्यूम करते हैं तो उसका सीधा असर आपके लीवर पे, स्टमक पे होता है।
हम्म।
और गांजा है, चरस है, इस तरह का जो प्रभाव होता है जो सीधे सीधे आपके न्यूरोटॉक्सिन्स का काम करते हैं, जिसकी वजह से आपके सोचने समझने की क्षमता पर भी डायरेक्ट असर पड़ता है। लेकिन पर्टिकुलर किसी भी एक नशा किसी भी बॉडी के किसी पार्ट को छोड़ देती हो या उससे उसको फ़ायदा होता हो, ऐसा नहीं होता। कोई भी नशा हो, किसी भी मात्रा में हो, कितना भी समय हो, आपके शरीर के सभी अंगों को प्रभावित करती है।
बिल्कुल। डॉक्टर, युवाओं में एक और मिथ है आजकल की लाइफस्टाइल में, अ, बहुत से स्कूल कॉलेज स्टूडेंट्स होते हैं जो हुक्के के पीछे बहुत भागते हैं।
जी हाँ।
वो बोलते हैं कि उनसे जब भी पूछा जाता है ऐसा कि हुक्का भी एक नशे में आता है, तो उनका कहना यही होता है कि नहीं, ये एक फ्रूट फ्लेवर का है।
हम्म हम्म।
तो ये कितना हानिकारक है और किस हद तक ये बात सही है कि वो फ्लेवर में होता है या फिर उसको भी एक नशे की लत माना जाए?
देखिए, अगर फ्लेवर फ्रूट फ्लेवर में तो फ्रूट्स खाओ ना भाई, उसकी हुक्के की क्या ज़रूरत है?
हम्म।
अगर फ्लेवर ही लेना है तो घर पे लो ना।
जी।
जाहिर सी बात है उसमें कुछ ना कुछ मनोत्तेजना प्राप्त होती है बच्चों को। लाइफ स्टाइल की बात नहीं, वो तो बात पैकिंग की है, एडवर्टाइजमेंट का है कि सामने वाला जो जो भी चीज़ संचालक है या संचालित करते हैं चीज़ों को, वो किस तरह के एडवर्टाइजमेंट्स कर रखा है चीज़ों को।
हम्म।
तो इसका मुझे फ्लेवर से कोई संबंध नहीं है, सीधा संबंध इन चीज़ों से मनोत्तेजना का है। अगर व्यक्ति, आपका बच्चा इस तरह के हुक्का लॉन्च में जाता है और आपसे कहता है कि वो तो फ्लेवर का है बात है, तो फ्रूट्स फ्लेवर है, तो इसको बिल्कुल नकारें, सीरियस नकारें और ऐसे करने से उनको रोकें।
हम्म।
ठीक है, मैं मान लेता हूँ इन चीज़ों को कि आपका उसमें 10% या 20% आपको नशे का पदार्थ हो, होगा, लेकिन वो 10 से 20 और 20 से 25, 25 से 100 में पहुँचने में देरी नहीं लगेगी।
बिल्कुल। जी।
और जब हम नशे के इलाज हम करते हैं उस समय हमारे लिए बड़ी समस्या होती है, क्योंकि प्रथम स्थिति पे तो आते नहीं हैं लोग, लगभग लगभग आखिरी चरण पे ही इलाज के लिए लोग आते हैं और बड़ा मुश्किल होती है। और उस समय आपका परिवार से, आपके बच्चे से जो लगाव होता है, जो जुड़ाव होता है, वो अलग होने लगता है।
हम्म। बिल्कुल। डॉक्टर, हमारे बीच इसी बीच हमारे एक दर्शक पूजा हमसे जुड़ चुके हैं। पूजा, बहुत बहुत स्वागत है आपका AnaadiTV में।
सर मेरे एक छोटी सिस्टर है, वो अपने फ्रेंड्स के साथ रह रह के काफ़ी ज़्यादा हुक्का पीना सीख गई है, तो उसके लिए मुझे कोई सजेशन चाहिए था जिससे वो अपना हुक्का कम कर सके या बंद कर सके।
देखिए, अगर हुक्का पीना सीख गए हैं, सीखा गया है, तो उसको आसानी से हम ब्रेक कर सकते हैं। सबसे पहले तो इंसाइट होना चाहिए पेशेंट में कि हाँ, यह जो मैं कर रही हूँ यह गलत है और गलत जब हम एहसास कर लेते हैं, जब हम स्वीकार कर लेते हैं गलत है, तो उसका जो समाधान है अपने आप आने लगता है। और जाहिर सी बात है अगर उस बहुत लंबे समय से हुक्का का इस्तेमाल कर रही हैं, तो जिस समय वो पर्टिकुलर समय पे हुक्का पीती थी उस समय उनको क्रेविंग होगी या विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं। तो ऐसी अवस्था से बचने के लिए तो आप मनोचिकित्सक संपर्क करें, जो एंजाइटीज़ होती हैं या जो भी उसके साइड इफेक्ट्स आ रहे हैं उसको कम करना अति आवश्यक है। और इसके पैरेलल में आप जिस समय आप हुक्का का इस्तेमाल करते थे या नशे वाले पदार्थ का इस्तेमाल करते थे, उस समय अपने मनपसंद काम के लिए उस समय का खर्च करें ताकि आपका ध्यान उधर कम से कम जाए। योगा, ध्यान, प्राणायाम इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है नशे से दूर रहने के लिए।
बिल्कुल उम्मीद है पूजा आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा और आप अपनी सिस्टर को वो सजेस्ट भी करेंगे। डॉक्टर, हम हुक्के के बारे में लगातार बात कर रहे थे, अब जानना चाहेंगे कि, कि किस हद तक हुक्का हमारी बॉडी को नुकसान करता है?
देखिए, हुक्का में ज़्यादातर निकोटीन का प्रयोग किया जाता है और फ्लेवर के तौर से पता नहीं किन तरह के सब्सटेंस का उपयोग होता है जो आपके इनहेलेंट की तरह से काम करता है और बॉडी के फेफड़ों के साथ में आपके सोचने और समझने की क्षमताओं को भी प्रभावित करता है, जिससे हमारे डिसीजन मेकिंग पर सीधा असर पड़ता है।
हम्म। हम्म।
हमारे परसेप्शन, मतलब जो चीज़ को हम जैसा देखना चाहते हैं वैसी देखते हैं, न कि जैसा है वैसा। तो परसेप्शन पे भी असर इसका बहुत ज़्यादा पड़ता है।
बिल्कुल।
जब परसेप्शन पे असर पड़ता है जिसके वजह से हमें जो चाहते हैं वही दिखता है और जो है वो नहीं समझ में आ रहा है, तो इसमें हमारे आपस में मतभेद या फिर डिसीजन मेकिंग में या फिर मेमोरी पे और आपके लाइफ स्टाइल पे भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है।
हम्म। बिल्कुल, तो डॉक्टर ये भी कह सकते हैं कि इसका करियर पे भी बहुत प्रभाव पड़ेगा।
डेफिनेटली पक्के तौर से करियर पे जब आपका सौ प्रतिशत काम में है ही नहीं, आपका जो चाह रहे हो, आपका बॉस चाहता है आप काम को ऐसा करें, लेकिन आपका परसेप्शन उस तरह से है ही नहीं, तो जाहिर सी बात है आपको जिस काम को जैसा करना चाहिए आप उसे नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
और जैसे अभी हमारी चर्चा भी हो रही थी कि लगभग 80% अभी एम्प्लॉयज़ प्राइवेट है, 20% ही गवर्नमेंट होंगे।
बिल्कुल।
तो प्राइवेट एम्प्लॉयज़ होते हैं या प्राइवेट वर्कर्स होते हैं, वो जब तक कंपनी को अपना 100% नहीं देंगे तो ऐसी स्थिति में उनके जॉब पे खतरा और उनके काम पे भी खतरा बना रहेगा और उनका टैलेंट का भी सही से उपयोग नहीं हो पाएगा। तो ऐसी स्थिति में तो डेफिनेटली आपके ऑक्यूपेशनल लाइफ के लिए नशा तो 100% नुकसानदायक ही है।
बिल्कुल। बिल्कुल डॉक्टर, हमने नशे के एडिक्शन के बारे में बात की, अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं सोशल मीडिया एडिक्शन के बारे में। ये भी युवाओं पर बहुत सवार है कि हाँ, हमें बहुत ज़्यादा लोग इंस्टा पर एक्टिव रहते हैं, व्हाट्सएप पर एक्टिव रहते हैं, एक हिसाब से कह सकते हैं कि एडिक्शन ही है जो।
जी हाँ। जी। हाँ बिल्कुल, आजकल अगर आप 10 बजे घर आ जाते हैं तो ये मान के चलिए 2 से 3 घंटे फेसबुक को, इंस्टा को या व्हाट्सएप को देते हैं।
हम्म।
अगर आपका कोई डोरबेल बजा रहा हो तो हमें सुनाई नहीं पड़ता, लेकिन अगर व्हाट्सएप पे मैसेज आया है तो हम उसको देखते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
एक ही मैसेज बार बार सर्कुलेट होता है, हमें पता है कि मैसेज सर्कुलेट बार बार हो रहा है, फिर भी हम एडिक्ट हो गए उसके एंटरटेनमेंट के लिए, या हम सूचना की तरफ से हम मान लेते हैं कि भैया हम उसको देखने बिना हम रह नहीं पाते।
हम्म।
बेसिकली इंस्टा हो या फेसबुक हो या व्हाट्सएप हो, यह सूचना का साधन है, न कि आपके मनोरंजन का साधन है। तो इसको जब जिस तरह से हमने मनोरंजन की तरफ से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, हम इसमें एडिक्ट हो गए, इसके प्रति बहुत ज़्यादा हम आकर्षित होने लगे, हर चीज़ के लिए हम सोशल मीडिया पे ही हम हो रहे हैं। आजकल एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा बना हुआ है कि भाई एडवर्टाइजमेंट के लिए है।
बहुत ज़्यादा, बिल्कुल।
तो सोशल मीडिया को सिर्फ आप एज अ सोर्स की तरह से इस्तेमाल करें, नॉलेज के लिए इस्तेमाल करें, ना करके उसके अपने जीवन का बहुत ज़्यादा समय उस पर दें।
हम्म। बिल्कुल। डॉक्टर, आखिर ऐसा होता क्यों है कि आजकल क्योंकि जो एज ग्रुप देखा जाता है, स्कूल स्टूडेंट्स जो कॉलेज में जाने वाले होते हैं, तो सोशल मीडिया पर एक्टिव उनकी संख्या ज़्यादा देखी जाती है।
देखिए इसमें सोशल मीडिया का एक, जहाँ तक मैं तो इस कंप्यूटर साइंस से ज़्यादा बहुत ज़्यादा मैं फेमिलियर नहीं हूँ, लेकिन मुझे जहाँ तक ये सुनने को और समझने को मिला है कि जो आपका फेसबुक होता है या सोशल मीडिया होते हैं, उस तरह का एड दिखाते हैं जिस तरह का आप रुचि रखते हो, है ना।
क्या डॉक्टर हम्म। हम्म।
जैसे हमने कई बार सुनते हैं ना कि भैया हमारा डाटा लीक हो रहा है, तो जिस तरह के सर्च को हम ज़्यादा मोबाइल में करते हैं, इंटरनेट में करते हैं, तो उस तरह के एड हमारे हमारे जो पेजेस पे ज़्यादा आने लगते हैं, क्योंकि हमें हम पहले से उस पर हम इंटरेस्टेड हैं, हमारा इंटरेस्ट उस साइड है, तो उस तरह का जब एडवर्टाइजमेंट या उस तरह के जो पोस्ट हम हमें शो होते होने लगते हैं, तो हमें लगता है कि हमारा पसंद की चीज़ है, इसके से हमारा इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा से ज़्यादा उस, उसकी ओर बढ़ने लगता है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो आप कम से कम जब फेसबुक इस्तेमाल कर रहे हो या कोई भी सोशल साइट इस्तेमाल कर रहे हो, तो सबसे पहले जो अलाउड मांगते हैं कि भैया परमिशन मांगते हैं कॉन्टैक्ट लिस्ट के लिए, वो उसको बैन कर दें और ज़रूरत की चीज़ ही देखें, अननेसेसरी चीज़ों पे जा ही नहीं।
बिल्कुल।
समय पास करने के लिए किताबों का प्रयोग करें, ना कि इंटरनेट का या मोबाइल का, फ़ोन का, तो ज़्यादा बेहतर होगा इसमें।
बिल्कुल। डॉक्टर, हमारे एक और दर्शक राहुल राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राहुल, आपका बहुत बहुत स्वागत है AnaadiTV में।
नमस्कार मैम, मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाह रहा था कि मैं बहुत ज़्यादा सिगरेट पीता हूँ, तो मतलब सिगरेट के साथ में अपन ऐसा क्या ले सकते हैं जिससे सिगरेट का कोई इफ़ेक्ट ना पड़े?
देखिए, सिगरेट बहुत ज़्यादा जब आप पी रहे होते हैं तो ऐसी स्थिति में आप में ब्लड में निकोटीन की लेवल बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो निकोटीन के लेवल को कम करने के लिए आप सबसे, अगर आप चिकित्सीय सहायता लेते हैं तो उसके सब्स्टिट्यूट आपको मेडिसिन तो उसके प्रोवाइड कराई जाएगी, लेकिन अगर आपसे खुद से ही इसको ड्रॉप करना चाहते हैं तो उसको टेपरिंग पे काम करें, धीरे धीरे इसको डिक्रीज करें। आज अगर 20 पीते हैं तो उसको आप कैलेंडर बनाएं और डेली इसको कम करते चले जाएं स्टेप बाय स्टेप। और सबसे बेहतर ये होता है कि अगर आप स्मोक कर रहे हैं, आपके ब्लड में निकोटीन लेवल कितना है और कितना बढ़ चुका है, इसके लिए आप मनोचिकित्सक से सलाह लें, उनसे जाकर के मिलें और बात करें, तो उसके सब्स्टिट्यूट में आपको मेडिसिन भी प्रोवाइड की जाएगी और उसकी जिससे आपको स्मोक है उससे आज़ादी आसानी से मिल जाएगी। मार्केट में भी इसके लिए बहुत OST मतलब ओरल सब्स्टिट्यूट थेरेपी के तौर से बहुत सारे मेडिसिन आते हैं, जैसे निकोटीन के पैच है, निकोटीन के गम्स है, है ना, निकोटीन के लोरेंजेस भी बहुत मार्केट में अवेलेबल है मेडिकल में। तो कुछ भी चीज़ें आप परचेस करने से पहले, मेडिकल से खरीदने से पहले अपने जो मनोचिकित्सक हैं आप उनसे बात करें और अपने जो सभी जो शारीरिक वो है, फिजियोलॉजिकल वर्किंग है, पैटर्न है, उस पर जांच करवाने के बाद इस मेडिसिन का उपयोग करें।
बिल्कुल राहुल, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और डॉक्टर से बात करने के लिए। डॉक्टर, हम सोशल मीडिया के बारे में बात कर रहे थे, तो क्या सलाह देंगे आप युवाओं को कि वो सोशल मीडिया से थोड़ा दूरी बनाकर कैसे रखें?
देखिए, सबसे पहली बात यह है कि सोशल मीडिया हमारे जीवन का आज के समय में अभिन्न अंग बन गया है। जैसे मैंने पहले बताया, चाहे एडवर्टाइजमेंट की बात हो रही हो हमारे लिए, है ना, या हमारे लिए पढ़ाई की बात हो, नॉलेज की बात हो रही हो, या हमें मैसेज शेयर करने की बात हो रही हो, या अपने बारे में लोगों को बताने की बात हो रही हो, या अपने लोगों के बारे में जानने की बात हो रही हो, तो एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया है।
हम्म।
सोशल मीडिया। अब इससे दूर रहने के एक ही चीज़ ये है कि आप उसका उपयोग कम से कम करें, आवश्यकता होने पे ही उसका प्रयोग करें। आप अपने जो भी दिनचर्या है उसमें फिजिकल एक्सरसाइज को ज़्यादा महत्व दें, जिससे आपको सोशल मीडिया के जाने के लिए थोड़ा सा कम से कम हो। इन चीज़ों को समझें कि आपके सोशल मीडिया पे एक्टिव ज़्यादा होने से आपके फिजिकल एक्सरसाइज पे भी या आपके शारीरिक क्षमताओं पर भी असर आता है। आपकी आँखों के भी जो असर, क्योंकि हम लगातार मोबाइल पे रहते हैं तो आँखों पे भी इसका असर होता है, दिमाग पे भी असर होता है और हमारे सोचने और समझने की क्षमता है उसका दायरा भी कम होने लगता है। तो सबसे ज़्यादा आप अपने फिजिकल एक्सरसाइज पे करें। आपकी जो हॉबीज़ हैं, जो हमने पहले कभी थी, जो अब दब चुकी है समय के साथ साथ, उसको वापस से हम क्रिएट करें और अपने हॉबीज़ को पूरा करने के लिए काम करें।
हम्म।
कुछ लोग पेंटिंग्स बनाते हैं, म्यूजिक्स जो करते हैं, या जो इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं, है ना, या कुछ पोएट्री लिखते हैं, या किताब पढ़ते हैं, कुछ भी तरह का आप एक्टिविटीज़ पे अपने आप को इन्वॉल्व कर लें तो धीरे धीरे जो सोशल मीडिया का जो आपको इंटरेस्ट है वो कम होगा।
बिल्कुल।
क्योंकि हॉबी का हम काम कर रहे हैं, जो हमको करना पसंद था, अगर हम वही चीज़ कर रहे हैं तो डेफिनेटली हमें आगे चल के इस चीज़ों की आवश्यकता कम हो, होने लगेगी।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो मतलब जो हॉबी आप भूल चुके हैं सोशल मीडिया की वजह से, एडिक्शन की वजह से, तो उसको फिर से फॉलो करना धीरे-धीरे से शुरुआत करिए ताकि आप पूरी तरह से तो नहीं पर धीरे-धीरे शुरुआत करिए ताकि आप धीरे-धीरे सोशल मीडिया से थोड़ा-सा दूरी बनाकर रखें, जितनी ज़रूरत हो उतना यूज़ करें।
जी हाँ, धीरे धीरे सर। हम्म। हम्म।
डॉक्टर, नशे की लत के बारे में एक बात जानना चाहेंगे, क्या बेहतर उपचार है, क्या बेहतर उपाय है इससे छुटकारा पाने के लिए?
देखिए, उपचार से अच्छा तो बचाव है। नशे से हम बचाव कर लें तो उपचार से ज़्यादा सरल और ज़्यादा सस्ता पड़ता है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन किसी कारण से हम समय पर इसका बचाव नहीं कर पाए हैं तो उपचार के लिए विशेषज्ञ की सलाह अति आवश्यक है। बिना विशेषज्ञ की सलाह के उसके उपचार करने की कोशिश न करें। बहुत सारे जगह हमने देखते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी आती है जिसके लिए फैमिली की डिमांड होती है कि मरीज को बिना बताए दवाई दे दो, छूट जाती है।
हाँ।
ऐसा कतई नहीं होता, ये सारी चीज़ें मिथ होती हैं कि कभी भी मरीज को बिना बताए चिकित्सा संभव नहीं है और ना ही ये परमानेंट इसका समाधान होता है। तो इसका जो विशेषज्ञ होते हैं, नशा मुक्ति चिकित्सा विशेषज्ञ या मानसिक रोग चिकित्सा विशेषज्ञ, उनसे ही सलाह लें और जितना जल्दी आप सलाह लेंगे उतना जल्दी आपको नशे से छुट्टी मिलेगी और उसका जो नुकसान है उतना कम हो पाएगा।
बिल्कुल। डॉक्टर, हमने डिजिटल एडिक्शन के बारे में बात की थी, बच्चों में जो देखा जाता है, आजकल छोटे-छोटे बच्चों में देखा है कि बच्चे थोड़ा-सा रोते हैं और पेरेंट्स उनको चुप कराने के लिए मोबाइल थमा देते हैं और फिर बच्चों को उसकी आदत लग जाती है, तो पेरेंट्स को क्या सलाह देना चाहेंगे आप?
हम्म। हाँ। देखिए, ये तो गलत पेरेंटिंग है कि अगर हम अपनी अपनी जो मानसिक शांति के लिए बच्चों को हम मोबाइल पकड़ा देते हैं, जिससे आगे चल के बच्चे मोबाइल एडिक्ट हो जाएगा और मोबाइल से जो किरणें भी निकलती है वो भी नए बच्चों के लिए हानिकारक होती है। साउंड भी इतना तेज म्यूजिक बजता है वो भी नुकसानदायक होता है बच्चों के लिए, है ना।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में जो हमारे परंपरागत खिलौने हैं उस पर ज़्यादा फोकस करें हम। पहले भी हम बच्चे थे, बड़े हुए और बिना मोबाइल के ही वो चुप होते थे, शांत होते थे। फिजिकल एक्टिविटीज़ इससे कम होगी बच्चों में, जो आगे चल के आपके बहुत सारे तरीके की इम्पेयरमेंट को डेवलप कर सकती है। तो ये हम अभी से समझते हैं। हम तो अभी चाहते हैं कि हमारा बच्चा सचिन तेंदुलकर जैसे खेले, लेकिन हम उसको क्रिकेट मोबाइल में दिखा रहे हैं, फील्ड पे नहीं खेलने दे रहे हैं, ना।
बिल्कुल।
तो ऐसे इस अवस्था से बचने के लिए हम परा, जो परंपरागत खिलौने हैं उस पर हम ज़्यादा फोकस करें और उस पर ज़्यादा बच्चों को दें तो बच्चे शांत भी होंगे और उनकी जो शारीरिक संरचना है, मानसिक ग्रोथ है, दोनों में इसमें प्रभाव पड़ेगा।
हम्म। हम्म, तो बिल्कुल पेरेंट्स के लिए ये थी डॉक्टर की सलाह कि अगर आप मोबाइल का यूज़ कर रहे हैं, उनको गेम दिखा रहे हैं, तो इससे अच्छा ये कि आप उनको एक्टिविटीज़ में पार्ट कराएं, हाँ, पारंपरिक पारंपरिक खिलौनों से खिलाएं ताकि उनका फिजिकल भी डेवलपमेंट हो, मेंटल भी डेवलपमेंट हो।
एक्टिविटीज़ पर जो खिलौने हैं मेंटल।
तो चलिए इसी के साथ आज हमने डिस्कस किया, डॉ.भूषण सिंह हमारे साथ मौजूद थे जिन्होंने आज हमें बताया कि कैसे नशे की लत से दूर रहा जा सकता है, क्या-क्या हमें नुकसान होते हैं, इससे बचाव कैसे करना है, क्या उपाय हैं। साथ ही हमने डिजिटल एडिक्शन के बारे में भी बात की, सोशल मीडिया एडिक्शन के बारे में भी बात की, क्या मानसिकता है, क्या प्रभाव पड़ता है। चलिए इसी के साथ हमारे इस प्रोग्राम सॉल्यूशन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए और बने रहिए AnaadiTV के साथ। नमस्कार।